हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम DTH की LNB repair करना सीखेंगे। दोस्तों, आप जो ये LNB देख रहे हो, ये काफ़ी पुरानी LNB हो चुकी है। ये आसानी से ख़राब तो नहीं होती है, लेकिन कभी-कभी इनमें कोई मामूली फॉल्ट आ जाता है, जिसकी वजह से हम इसको ख़राब समझकर फेंक देते हैं, जबकि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हम इसको घर पर ही बहुत आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। इसको रिपेयर करने से पहले हम इसको चेक करके देख लेते हैं। इसको चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर ये एक पिन ले ली है। इस पिन को मैंने कुछ इस प्रकार इस छेद के अंदर लगा दिया है, जहाँ पर हम केबल लगाते हैं। ये इस प्रकार हमें यहाँ पर ये पिन लगा लेनी होगी। ये इसका प्लस वाला पॉइंट होता है और ये इसका माइनस वाला पॉइंट होता है। और अब हम इसको मल्टीमीटर से चेक करके देखेंगे। इसे चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर ये मल्टीमीटर ले लिया है और अब हम मल्टीमीटर से इसको चेक करके देखेंगे, ये शॉर्ट तो नहीं हो गई है। ये इस प्रकार हमने मल्टीमीटर को घुमाकर वहाँ पर सेट कर लिया है जहाँ पर हम डायोड चेक करते हैं। और अब इसके बाद मैंने यहाँ पर ये मल्टीमीटर की लीड लगा दी है और ये हमें शॉर्ट सर्किट दिखा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो, ये LNB अंदर से शॉर्ट हो चुकी है, जिसके कारण ये कार्य नहीं कर रही है। और आज की इस वीडियो में हम LNB के अंदर आए कुछ इसी प्रकार के फॉल्ट को रिपेयर करने का बहुत ही आसान तरीका सीखेंगे। बस दोस्तों, आपको इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखते रहना होगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप अपनी ख़राब हुई LNB को घर पर ही बहुत आसानी से रिपेयर कर सकते हो। ये कुछ इस प्रकार, ये जैसे कि आप देख रहे हो, ये इसको अंदर से शॉर्ट दिखा रहा है और अब हम इसको रिपेयर करेंगे। इसको रिपेयरिंग करने के लिए सबसे पहले हमें इसका कवर ओपन करना होगा। इसको ओपन करने के लिए हमें यहाँ पर एक पेंचकस की आवश्यकता होगी। हम पेंचकस की सहायता से इसको ओपन कर लेंगे। इस प्रकार जैसे कि आप देख रहे हो, हमें यहाँ से ये ओपन करनी होगी। ये मैंने पेंचकस ले लिया है और इस पेंचकस से हम इसके कवर को कुछ इस प्रकार ओपन कर लेंगे। ये इस प्रकार यहाँ से इसके लॉक हटाने के बाद हम इसको इस प्रकार ओपन कर लेते हैं। ये कुछ इस प्रकार जैसे कि आप देख रहे हो, इसके अंदर एक सर्किट होता है, हम उसको बाद में चेक करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जो इसका ये फ्रंट कवर है इसको भी यहाँ से इस प्रकार ओपन कर लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हो, ये इसका फ्रंट कवर भी काफ़ी पुराना हो चुका है, क्योंकि ये बहुत पुरानी LNB है। ये इस प्रकार मैं आपको यहाँ पर बता दूँ दोस्तों कि जो सिग्नल होते हैं वे सैटेलाइट से आने वाले सिग्नल सबसे पहले इन पिनों से टकराते हैं, जो आप इसके अंदर ये पिन देख रहे हो। और ये पिन जो है काफ़ी साफ नज़र आ रही है, इन पर कोई जंग वगैरह नहीं लगा हुआ है।
ये इस प्रकार हमें ये बिल्कुल साफ नज़र आ रही है। सैटेलाइट से आने वाले सिग्नल सबसे पहले इन पिनों से ही टकराते हैं और फिर जो इसके अंदर सर्किट लगा हुआ होता है वो उन सिग्नलों को एम्पलीफाई कर देता है। ये जो यहाँ पर आप डिब्बी देख रहे हो, इस डब्बे के अंदर ही सर्किट लगा हुआ होता है और ये स्क्रू यहाँ से ओपन करने के बाद हम उस सर्किट को चेक करेंगे। ये इस प्रकार हमें स्क्रू ड्राइवर से इसके चारों स्क्रू यहाँ से ओपन कर लेने होंगे, जैसे कि आप देख रहे हो। ये इस प्रकार हम चारों स्क्रू को यहाँ से ओपन कर लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर लगा सर्किट चेक करेंगे। इस डब्बी के अंदर लगा सर्किट काफ़ी सुरक्षित रहता है क्योंकि इस डब्बी के अंदर पानी व धूल नहीं पहुंच सकती है, क्योंकि ये डब्बी बहुत अच्छी प्रकार से बंद होती है। ये इस प्रकार मैंने यहाँ से इसको ओपन कर लिया है और अब आप इसके अंदर लगा ये सर्किट देख सकते हो। इस सर्किट में कुछ कंपोनेंट्स लगे हुए हैं जो सैटेलाइट से मिलने वाले सिग्नलों को फिल्टर करते हैं और साथ ही उनकी शक्ति को भी बढ़ा देते हैं। ये सर्किट आसानी से ख़राब नहीं होता है, लेकिन कभी-कभी गर्म हो जाने के कारण इसकी सोल्डिंग फैल जाती है, जिस कारण ये शॉर्ट हो जाता है। और अब हम इसको चेक करेंगे। इसको चेक करने के लिए हमें यहाँ से इसकी सोल्डिंग को यहाँ से गर्म करके और इस सर्किट को बाहर निकाल लेना होगा। ये इस प्रकार मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये मैंने यहाँ पर आयरन ले लिया है और इस आयरन से हम यहाँ से इसको गर्म करके इसकी ये सर्किट यहाँ से निकाल लेंगे। ये इस प्रकार ये सर्किट यहाँ से हमने बाहर निकाल लिया है। ये इस प्रकार जैसे कि आप देख रहे हो, ये इसके अंदर लगा एक छोटा सा सर्किट होता है और हमें इस सर्किट को चेक करने से पहले इसको अच्छी तरह साफ़ कर लेना चाहिए। इस प्रकार हमें ब्रश से इसको साफ़ कर लेना चाहिए और उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। जो आप इसके ऊपर ये दो पिन देख रहे हो, सैटेलाइट से मिलने वाले सिग्नल सबसे पहले इन पिनों से ही टकराते हैं और फिर उसके बाद जो ये इस पर कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, ये सिग्नलों की शक्ति को कई गुना बढ़ा देते हैं और इसी के साथ ये सिग्नलों को फिल्टर करने का भी कार्य करते हैं। और जो ये इसकी दो पिन होती है, हमें इनकी अच्छी प्रकार जांच कर लेनी चाहिए। अगर इन पर कोई जंग वगैरह लगी हुई हो तो हमें उसको साफ़ कर लेनी चाहिए। इस सर्किट को चेक करने से पहले हमें इसको भी चेक कर लेना चाहिए, ये डब्बी तो शॉर्ट नहीं हो गई है। उसके लिए हमें यहाँ पर मल्टीमीटर लेना होगा। हम मल्टीमीटर से इसको चेक करेंगे। ये इस प्रकार मैंने मल्टीमीटर ले लिया है और अब हम मल्टीमीटर को घुमाकर वहाँ पर सेट कर लेंगे जहाँ पर हम डायोड चेक करते हैं। और अब मल्टीमीटर की एक लीड को इसकी बॉडी से लगाएंगे और दूसरी लीड को इसकी बाहर जाने वाली पिन से लगाएंगे। ये इस प्रकार मैंने दोनों लीड लगा दी है, लेकिन ये हमें यहाँ पर कोई शॉर्ट सर्किट नहीं दिखा रहा है। इसका मतलब है कि ये डब्बी ठीक कार्य कर रही है। और अब हम इस सर्किट को चेक करेंगे।
ये मल्टीमीटर की लीड मैंने इसकी दोनों पिनों से लगा दी है। यहाँ पर भी ये ठीक कार्य कर रही है और अब इस पिन और इस पिन के बीच हमें लगभग दो किलो ओम की रेजिस्टेंस मिलनी चाहिए। ये इस प्रकार हम चेक कर लेते हैं। ये इस प्रकार मैंने दोनों लीड को लगा दिया है और यहाँ पर हमें एक पॉइंट आठ वोल्टेज यहाँ पर मिल रही है। इसका मतलब है कि यहाँ भी कोई शॉर्ट सर्किट नहीं है। और अब हम इसके और इस पिन के बीच देख लेते हैं, यहाँ हमें कोई भी रेजिस्टेंस नहीं मिलनी चाहिए। ये इस प्रकार हमें यहाँ पर कोई भी रेजिस्टेंस नहीं मिल रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार हमें यहाँ पर कोई भी रेजिस्टेंस नहीं मिल रही है। और अब हम इस दूसरे पिन को चेक करेंगे, यहाँ पर हमें लगभग दो किलो ओम की रेजिस्टेंस मिलनी चाहिए। ये यहाँ पर हमें रेजिस्टेंस ठीक बता रहा है और यहाँ पर भी रेजिस्टेंस ठीक बता रहा है। इसका मतलब है कि इस सर्किट में कोई ख़राबी नहीं है और ना ही इस डब्बे में ख़राबी है। हम इसको वापस इसी के स्थान पर लगा देते हैं और उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। ये आयरन से यहाँ की सोल्डिंग को हम गर्म करने के बाद वापस इसी के स्थान पर लगा देंगे। ये इस प्रकार हमें यहाँ से सोल्डिंग को गर्म करने के बाद वापस लगा देना होगा और उसके बाद हम इसको दोबारा चेक करेंगे। ये मैंने इसकी प्लेट को इसके अंदर अच्छी प्रकार से लगा दिया है और यहाँ पर मैंने सोल्डिंग भी कर दी है। इस प्रकार इस पिन पर मैंने सोल्डिंग कर दी है। और सोल्डिंग करते समय ध्यान रहे दोस्तों, हमें आयरन ज़्यादा देर तक यहाँ पर लगाना नहीं होता है, वरना कोई कंपोनेंट्स ख़राब हो जाएगा। और अब हम इसको चेक करके देखेंगे। इसको चेक करने के लिए मैंने मल्टीमीटर की दोनों लीड ले ली है और अब हम एक लीड को इसकी बॉडी से लगाएंगे और दूसरी लीड को बाहर जाने वाले पिन से लगाएंगे। इस प्रकार यहाँ पर हमें कोई शॉर्ट सर्किट नहीं दिखा रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस प्रकार हमें यहाँ पर ये कोई शॉर्ट सर्किट नहीं दिखा रहा है। ये एक लीड मैंने इसकी बॉडी से लगाई है और दूसरी लीड बाहर जाने वाली पिन से लगाई है। यहाँ पर हमें ये कोई शॉर्ट सर्किट नहीं दिखा रहा है, लेकिन उससे पहले हम इसको बाहर से चेक करके देखेंगे। उसके लिए हमें यहाँ पर एक पिन बना लेनी होगी और फिर उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। ये मैंने यहाँ पर एक पिन ले ली है और इस पिन को मैंने यहाँ पर बना दिया है, जैसे हमने पहले चेक किया था। अब हम इसको दोबारा से उसी प्रकार चेक करके देखेंगे कि अब ये ठीक कार्य करने लगी है या नहीं। ये मैंने मल्टीमीटर की लीड ले ली है और अब मैं इन दोनों लीड को यहाँ पर लगा देता हूँ। ये इस प्रकार जैसा कि आप देख रहे हो, अब ये हमें यहाँ पर कोई शॉर्ट सर्किट नहीं दिखा रहा है, इसका मतलब है कि ये LNB ठीक कार्य करने लगी है। इस प्रकार दोस्तों मामूली से फॉल्ट की वजह से आप अपनी LNB को फेंके नहीं और उसको इस प्रकार रिपेयर कर ले। और दोस्तों अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक व शेयर ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही यूजफुल वीडियो अपलोड करता रहूँगा।